हलो दोस्तों ट्रेडिंग न्यूज में आप सभी का स्वागत है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग डिक्सॉन टेक्नोलोजी के स्टॉक को एनलिसिस करेंगे और ये पूरा का पूरा डिटेल्ड में एनलिसिस होने वाली है और मैं आपको इस बात की गैरंटी दे स करेंगे ये कंपनी कितनी श्टॉंग आने वाले समय में आप लोगों को कितना रिटर्न दे सकती है और टेक्निकली में हम लोग बात करेंगे कि भाई ये क्या इंपॉर्टन लेवल सपोर्ट और रेजिस्टन्स आप लोगों को प्रोवाइड कर सकता है तो दोस्तों वीडि लोगों को 30-day money back guarantee भी मिलती है अगर यह course आपको पसंद नहीं आता तो आप इसको 30 days के अंदर return भी कर सकते हो इस course का link मैंने आप लोगों को description में दे रखा है तो वहां से click करके simply इस course को enroll कर सकते हो तो चलो यहाँ पर सबसे पहले हम आप लोगों के सामने यहाँ पर fundamentally बात कर ल तो दोस्तों यह 5 साल में जो company return दी है 500% से भी ज़्यादा का return आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलना है Dixon Technology की वहीं पर 1 year की बात कर लोगों तो 1 year में ही आप लोगों को 477% का return यहाँ पर आप लोगों को Dixon में देखने को मिली 1 month की बात कर लोगों तो यह आकड़ा आ negative में आ जाता है क्योंकि 1 month में अगर बात करेंगे तो 1.46% की गिरावाट रही है वहीं पर 1 week में यह आप लोगों को 6.55% का negative return दिखा रहा है और 1 day की बात कर लोगों तो यहाँ पर फिलाल जो मैं वीडियो बना रहा हूं यहाँ पर आप लोगों को 4.97% की यहाँ पर गिरा तो 2,450 क्रोड रुपीस का इन्होंने net revenue जनरेट किया जिसमें से प्योड़ प्राफिट की बात कर लोगों तो 0.04,000 क्रोड रुपीस इन्होंने net profit जनरेट किया वहें पर दोस्तों 2017 से बढ़के 2018 में company नें जो net revenue जनरेट किया 2,840 क्रोड के आसपास इन्होंने net revenue जनरेट क और प्रॉफिट की बात करनों तो आप देख सकते हैं 0.06,000 क्रोड यहां से प्रॉफिट इन्हों ने जनरेट किया जो की 2008 में बढ़ता हुआ नजर आया वहें पे दोस्तो 2019 की बात करनों 2019 में इस कंपणी ने नेट रेवनु जो जनरेट किया वो 2,990 क्रोड रुपीज के आज पास इन्हों ने नेट रेवनु जनरेट किया और यहां पर नेट प्रॉफिट भी अगर आप नोटिस करेंगे तो इनका फिर से नेट प्रॉफिट यह इनक्रीज हुआ 0.06,000 क्रोड रुपीज इन्होंने वापस 2018 में यहां पर क्या हुआ 0.06,000 क्रोड रुपीज इन्होंने प्रॉफिट जनरेट किया और प्रॉफिट की बात करनों तो दोस्तो ज़स्ट डबल प्रॉफिट हो गया 2019 के बाद 20 में जो की 0.12,000 क्रोड रुपीज के आसपास इन्होंने प्रॉफिट जनरेट किया ओवरॉल कंपणी का पर्फॉर्मेंस देख लूँ तो दोस्तों कंपणी लगातार यहाँ पे रेविनु को अपने इंक्रीज करती जा रही है नेट प्रॉफिट भी इनका यहाँ पर इंक्रीज होते जा रहा है वहीं पे दोस्तों प्रमोटर्स की बात कर लूँ तो 1.05% का आप लोग देख सकते हैं जो प्रमोटर्स के पास सेर थे वो 1.05% आप लोगों को यहाँ पर प्रमोटर्स में गिरावाट देखने को मिली वहीं पे दोस्तों mutual fund की बात कर लूँ तो यहाँ पर तीन महीने की लास्ट के तीन महीने की बात कर लूँ तो mutual fund company जो थी उन्होंने 2.49% यहाँ पर उनके mutual fund में जो सेर बाई थे वो गिरावाट देखने को मिली है इनके stock के अंदर तो overall अगर आप fundamentally मुझसे पूछेंगे कि भाई Dixon Technology आप लोगों को fundamentally कैसा लगता है देखो मुझे तो fundamentally strong लगता है because इनके company को उपर बहुत ज़्यादा debit भी नहीं है और यहाँ पर net revenue भी अपना increase करते जा रहे हैं और उसके बाद उसके साथ-साथ यह अपना profit भी consistently increase कर रहे हैं तो overall fundamentally यह company मुझे काफी ज़्यादा strong अब चलिए मैं आप लोगों को technical chart के थुरू समझाता हूँ कि यहाँ पर डिक्सॉन में अगर आप पिसले तीन दिन से देखोगे तो तीन दिन से लगातार यहाँ पर आप लोगों को गिरावट देखने को मिल नहीं है अब ही यह गिरावट कहां तक आ सकती है दोस्तों उस लगातार क्या कर रहा है इसी trend line के सारे यह इसी trend line के सारे क्या कर रहा है बार बार support लेते हुए इसी trend line के सारे यह dexon technology आप लोगों को stock भागता हूँ नजर आ रहा है जब तक इस trend line के उपर बना रहेगा दोस्तों dexon में आप लोगों को तेजी देखने को मिलेगी मैं फि इस दिन ये अपने इस trend line को break करता है दोस्तो ब्रेक करने के बाद यहाँ पे 33,000 का एक support मिलेगा अगर यह support भी break किया तो दोस्तो यहाँ पर Dexon में आप लोगों को selling के opportunity खोजनी चाहिए because उसके बाद ये stock आप लोगों का गिरता चला जाएगा because इसके नीचे कोई strong support आप लोगों को नहीं मिलने वाले तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दू यहाँ पर Dexon Technology में आप देखोगे लगातार इसी trend line को follow करते हुए यहाँ पर जा रहा है और पिछले तीन दिन से लगातार यहाँ पर गिरावट आ रही है अभी यह गिरावट कहा तक आ सकती है दोस्तो उसके बारे इसी trend line के आसपास क्या कर रहा है यह support लेता हुआ दोस्तो उपर की तरफ movement so कर रहा है तो वापस से अब अगर यह गिरेगा तो कहीं न कहीं एक तो यह support काम करेगा जो 33,000 का है और दूसरा यह जो trend line है हमारा जो की trend line का support लेगा वो support यहाँ पर काम करेगा तो दो-दो support यहा पर 33,000 से 34,000 के बीच में आप लोगों को stock को buy करना चाहिए और आने वाले कुछी दिनों में दोस्तो आप लोगों को जो पहला target 45,000 रूपीज के आसपास target आप लोगों को dexon में मिलने वाले हैं आने वाले कुछी दिनों में मिल जाएंगे यह हमारा पहला target रहने वाले है और दूसरा target जो हमारा रहेगा दोस्तो वो 5,162 रूपीज के आसपास यह आप लोगों को stock दिख जाएगा और जो हमारा third और आखरी target रहेगा 2021 के last तक वो रहेगा 5,862 का तो फिलाल यहाँ पे 3,300 या 3,400 रूपीज के आसपास आप लोग dexon को buy कर सकते हैं buy करने के बाद दोस्तो 3,000 के आसपास आप लोगों का इसका stop loss होना चाहिए और 3,000 के उपर ही मुझे लगता है यह stock रहेगा और आने वाले कुछी दिनों में आप लोगों के एक अच्छा return आप लोगों को dexon में देखने को मिलेगा तो दोस्तो इसी तरीके की वीडियो मैं लाता रहता हूँ टेलिग्राम चैनल पे जिन लोगों ने जॉइन नहीं कर रखा बहुत सारी information मैं वहाँ पर भी share करता रहता हूँ तो link description में दिया हुआ है आप वहाँ से हमारे टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर सकते हैं आई होप दोस्तो आपको मेरी ये टेक्निकली और फंडामेंटल एनलिसिस पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब कर देना अब हम आपसे अगली वीडियो मुलाकात करेंगे तब तक के लिए ज जै हिंद जै भारत